Hello everyone, welcome to Manisha's creativity. आज के वीडियो में हम ये डिज़ाइनर सलवार बनाना सीखेंगे। इस सलवार को बनाने के लिए हमें दो मीटर कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। आप अपने अकॉर्डिंग कपड़ा कम या ज़्यादा ले सकते हैं। मैंने अपनी सलवार के कपड़े को फोर फोल्ड कर कर बिछा लिया है और मैं इसकी चौड़ाई जितनी है उतनी ही रखूँगी, कम नहीं करूँगी। इसमें ट्वेंटी वन इंच है फोर फोल्ड बिछाने के बाद, तो उसको मैं कम नहीं करूँगी। मेरी सलवार की तैयार लेंथ थर्टी सेवन इंच है, तो मैं thirty seven inch plus two inch अंदर पाँचे को मोड़ने के लिए यूज करूँगी, तो थर्टी नाइन इंच पर निशान लगाऊँगी। हम यहाँ पर साढ़े छः इंच बेल्ट के लिए छोड़ रहे हैं और फिर थर्टी नाइन पर निशान लगा रहे हैं। आपका जो भी मेज़रमेंट हो आप निशान लगा सकते हैं। इस सलवार की कटिंग थोड़ी सी जो नॉर्मल सलवार होती है उससे डिफरेंट होती है, लगभग वैसी ही होती है, बस थोड़ा सा अंतर होता है। अब हम अपने आसन के लिए निशान लगाएंगे। साढ़े छः इंच बेल्ट का छोड़ते हुए हम साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगा लेंगे या डायरेक्ट नौ इंच पर निशान लगा लेंगे, क्योंकि मेरा आसन साढ़े पंद्रह इंच है तो मैं यहाँ साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगाऊंगी। साढ़े छः इंच बेल्ट का छोड़ते हुए साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगाऊंगी। और अगर आपका कम या ज़्यादा है तो आप उसके अकॉर्डिंग निशान लगा लीजिए। अब हम दूसरी साइड से भी सलवार की लेंथ यानी थर्टी नाइन इंच पर निशान लगाते लगा लेंगे। और अब जो ये कपड़ा ये कपड़ा बचेगा वो हम बेल्ट में यूज लेंगे। मेरा यहाँ पर एक इंच कपड़ा बेल्ट में कम पड़ेगा तो मैं इसमें जॉइंट लगाऊंगी। जो साइड से कपड़ा बचेगा उसको मैं बेल्ट में यूज कर लूँगी, अंदर की तरफ नेफा लगाने में यूज करूँगी ताकि बाहर दिखाई ना दे। अब हम अपने पाइचे के लिए निशान लगाएंगे। मेरे तैयार पाइचे छः इंच छः इंच हैं तो छः छः का डबल बारह इंच, और तो इसमें हम डिफरेंट थोड़ा सा लुक देंगे, सिलाई करेंगे, प्लेट्स डालेंगे। तो हम यहाँ पर पंद्रह इंच पर पाइचे पर निशान लगाएंगे। इसमें हम जो सलवार में पट्टी अटैच करते हैं वो नहीं करेंगे, बस डायरेक्ट हमारी जो ये कटिंग हो रही है ये ही यूज होगी इस सलवार को बनाने में। अब यह मैं पंद्रह इंच पर निशान लगा लिया है। अब जो हमने पंद्रह इंच पर निशान लगाया है उसको अपने आसन वाले निशान से मिलाते हुए इसकी कटिंग कर लेंगे।
मैंने अपनी सलवार की कटिंग कर लिया और ये मैंने बेल्ट की भी कटिंग कर लिया है। मेरा बेल्ट में थोड़ा सा कपड़ा कम पड़ रहा था तो मैं इसमें अंदर जॉइंट करने के लिए ये पट्टी कट की है। ये हमारे चारों सलवार के पार्ट्स अलग अलग हैं तो अब हम इनको एक एक पाँव के पार्ट्स को जॉइंट कर लेंगे। ये साइड में मैंने कटिंग की है, उस, उसकी भी हम स्टिचिंग करेंगे। ये देखिए, मैं एक ही पाँव के जो सलवार है उसके स्टिच कर रही हूँ और स्टिच करने के बाद ऊपर से भी जॉइंट कर लूँगी। जैसे देखिए मैंने वीडियो में स्टिच किया है, सेम उसी तरीके से मैं अपने दोनों पार्ट्स की सिलाई कर ली है। ये बीच में जॉइंट देते हुए इससे प्लाजो पैंट वाला लुक आता है इस तरह से सिलाई देने पर। और अब हम इनके दोनों पार्ट को जैसे सलवार में जॉइंट करते हैं, आसन को जॉइंट कर लेंगे। मैंने आसन को जॉइंट कर लिया है और अब मैं बेल्ट तैयार कर लूँगी। हम बेल्ट तैयार कर कर रख लेंगे, पर उसे अभी जॉइंट नहीं करेंगे, जॉइंट हम बाद में करेंगे। ये अब हम स्टार्ट करते हैं सलवार का जो मेन डिज़ाइन है उसे बनाना। हम सलवार के पाए जो पायचा है उसको उल्टी तरफ से खोल कर बिछा लेंगे और जो मिडल पॉइंट है उससे एक इंच पर निशान दोनों साइड लगाएंगे। दोनों साइड एक एक इंच निशान लगाने के बाद से हम एक इंच पर निशान लगाएंगे और फिर दो इंच छोड़ते हुए एक इंच पर निशान लगाएंगे और फिर एक इंच पर निशान लगाते हुए फिर दो इंच छोड़कर एक एक इंच पर निशान लगाएंगे। जैसे मैं वीडियो में लगाया है आपको देखकर समझ में आ रहा होगा, सेम उसी तरीके से निशान लगा लेंगे। और ऊपर छः इंच पर हम ये निशान फिर से लगाएंगे। हम यहाँ पाँच छः इंच का तैयार करेंगे, उसमें से दो इंच अंदर की तरफ मोड़ देंगे जो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था। तो हमारे सलवार की टोटल लेंथ थर्टी सेवन इंच तैयार हो जाएगी। सेम इसी तरह से हम ऊपर की साइड भी निशान लगा लेंगे और इन ऊपर के निशान को और नीचे के निशान को मिला लेंगे। फिर से देख लीजिए, एक इंच पर निशान लगाया, फिर हमने एक इंच पर निशान लगाया, फिर दो इंच छोड़ते हुए फिर हमने एक इंच पर निशान लगाया। इसी तरह फिर दो इंच छोड़ा और फिर एक इंच पर निशान लगाया, फिर दो इंच छोड़ा, फिर एक इंच पर निशान लगाया। हमारी सलवार का मेन पार्ट्स यही है, यही मेन डिजाइनिंग है। बाकी सारे नॉर्मल सलवार की तरह ही कटिंग है।
तरह से सभी निशान लगाने के बाद हम आपको प्लीट्स डालना बताएँगे किस तरह से डालते हैं। हमने ये मिडिल पॉइंट पे जो निशान लगाया है उससे उठाते हुए जो सेकंड वन इंच वाला निशान लगाया वहाँ पर सिलाई करनी है। जैसे मैंने वीडियो में बताया उसी तरह सेम इस तरह से आप यहाँ पर आलपिन भी लगा सकते हैं ताकि आपका फिटिंग सही से आए। देखिए मैं किस तरह से सेट कर रही हूँ इन प्लेट्स को, उसी तरह से आप भी सेट करके और अपने पाइचे को तैयार कर सकते हैं। ये तैयार होने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगता है। और अब हम इस पर सिलाई कर लेंगे। इस तरह से प्लेट्स डालने के बाद मेरा पाइचा बारह इंच के लगभग बैठ रहा है। तो इसमें मैं हल्का सा पाइचा दबाऊंगी तो मेरा सही आएगा लगभग ना। तो चलिए सिलाई करना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं वीडियो में किस तरह से सिलाई कर रही हूँ, उसी तरह से आप भी सिलाई कर लीजिएगा। ये सिलाई हमें छः इंच तक ही करनी है, उससे अधिक नहीं। इसी तरह हम सभी प्लीट्स पर सिलाई कर लेंगे। ये हमारी प्लीट्स सिलकर रेडी है। अब मैं इस पर आयरन कर लूँगी और आयरन करते वक्त हम प्लीट्स को अपोजिट साइड में अरेंज करते हुए सेट कर लेंगे। ये मैंने दो इंच पर कप, कपड़े को मोड़ दिया है और पाइचे के लिए तैयार कर रही हूँ। देखिए ये हमारे पाइचे रेडी है। अब हम बेल्ट तैयार कर कर इसे नॉर्मल सलवार की तरह प्लेट्स डालते हुए अपनी बेल्ट से सलवार को जॉइंट कर लेंगे। बेल्ट और सलवार को जॉइंट करने के टाइम हमें सबसे पहले फ्रंट पार्ट, बेल्ट के फ्रंट पार्ट को सलवार के फ्रंट पार्ट से जोड़ का जो मिडिल पॉइंट है उससे जॉइंट कर देंगे। इससे हमें प्लेट्स डालने में आसानी होगी। और फिर जो हमने जो साइड में निशान लगाए हैं, बेल्ट्स पर हमने साइड में निशान लगा लिए हैं, तो बैक साइड से हम पीछे की साइड प्लेट्स नहीं डालेंगे तो वो साइड वाले निशान तक बैक साइड पर सिंपल सलवार को लेते हुए वहाँ पर अटैच कर देंगे और जो बचा हुआ कपड़ा है उसको फ्रंट पार्ट तक प्लीट्स डाल देंगे। नॉर्मली हम सलवार में भी ऐसे ही करते हैं। सलवार में हम ज़्यादातर पीछे प्लीट्स डाल देते हैं तो यहाँ पर हम पीछे प्लेट्स नहीं डालेंगे, जितनी भी प्लेट्स डालेंगे आगे की साइड डालेंगे। बेल्ट को, बेल्ट में प्लेट्स डालते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि हमने जो नीचे की साइड प्लेट्स डाली हैं, उन, वो और ऊपर की साइड जो हम प्लेट्स डाल रहे हैं वो एक ही तरफ़ हो। ये हमारी प्लेट्स डलकर तैयार है। अब हम इस पर सिलाई कर लेंगे। देखिए मैंने इनके पर सिलाई कर ली है और ये देखिए हमारी सलवार सिलकर कितनी सुंदर लग रही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.